Hello friends, welcome to Nanda's Kitchen. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी दो बहुत ही tasty सी चटनी, दोनों ही बहुत पसंद आने वाली है और वो भी हम बनाएँगे इस हरे चने से। इसे छोलिया भी कहा जाता है, आजकल मार्केट में बहुत मिल रहा है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह अपील करती हूँ कि अगर आपको मेरी मेहनत और रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ में बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सारी रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये जो आप इंग्रेडिएंट्स देख रहे हैं, इसमें ये दही है दो चम्मच के आसपास और आधी कटोरी मैंने ये छोलिया यानी कि हरा चना लिया है। कुछ मैंने गार्लिक लिए है, पर अगर आप गार्लिक पसंद नहीं करते हैं तो इसे स्किप कर दीजिएगा। इसकी जगह आप अदरक भी डाल सकते हैं, पर गार्लिक से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है चटनी का। और हरी मिर्चें लिए हैं, मिर्चें यहाँ मैंने तीन लिए हैं जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। तो यहाँ मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है। अब हम ये सारी जो सामग्री है अपनी इसमें डाल देंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी नींबू का रस। तो ये डेढ़ चम्मच के आसपास है। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो इसकी जगह आप आमचूर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। थोड़ा सा काला नमक, रेगुलर नमक जो हम यूज़ करते हैं। और इसके साथ साथ मैं इसमें डालूंगी चाट मसाला। तो चाट मसाला ना हो तो आमचूर इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब मैं इसमें डालूंगी जीरा। तो ये एक छोटा चम्मच जीरे का डाला। और अभी हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे, इसे पहले इसी तरह से हम पीसेंगे। ज़रूरत होगी तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। तो मैं इसे पीस कर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये चटनी हमने पीस ली है और मैं आपको इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ। देखिए बहुत ही tasty बनती है। मैं आपको बता नहीं सकती कि आ, कैसे एक्सप्लेन करूं, पर जब आप बनाएंगे इस मेथड से और जब खाएंगे तभी आपको पता चलेगा कि कितनी बढ़िया ये लगती है बाकी चटनियों के कंपेयर में। तो ये हमारा एक स्टाइल का हो गया है, इसे हम साइड में रखते हैं और दूसरी तैयारी करते हैं।
तो फ्रेंड्स, दूसरी जो स्टाइल की हम चटनी बनाएँगे, उसके लिए हमने गार्लिक लिया है, थोड़ा सा धनिया लिया है और ये लाल साबुत मिर्चें ली हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो आप हरी जो है मिर्चें वो इस्तेमाल कर सकते हैं, पर लाल से जो ये चटनी बनती है उसका एक डिफरेंट टेस्ट आता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। वापस से हम एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें हम ये चने डालेंगे और साथ में हम डालेंगे ये हमारे मिर्ची। मिर्ची की क्वांटिटी जो है आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और इस चटनी में थोड़ा सा गार्लिक ज़्यादा जाता है। और अब हम डालेंगे ये धनिया। तो मैंने आप देख सकते हैं स्टेम भी ली है धनिया की, इसका भी बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो आपके पास स्टेम हो तो ज़रूर डालिएगा। और अब हम इसमें डालेंगे बाकी का सामान। तो यहाँ मैं आमचूर का इस्तेमाल कर रही हूँ, तो एक चम्मच मैंने इसमें आमचूर डाल दिया है। थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा सफ़ेद नमक, और इसे हम अभी बिना पानी के पीसेंगे। नीड हुई तो हम इसमें पानी डालेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए अभी ये इस तरह से पीसी है और इसमें मैं थोड़ा सा पानी जो है और डाल दूंगी, जिससे कि ये पिसने में इजी हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो चटनी है हमारी ये पिस गई है। इसे हम दरदरा ही रखेंगे, इसे हमने महीन नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें मैंने सिर्फ दो चम्मच पानी डाला था। तो ये चटनी हमारी, आप टेक्सचर देखिए इसका कितना बढ़िया है और इसी तरह से दरदरी ये खाई जाती है। तो अब मैं दोनों चटनी आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी छोलिए की चटनी। वो भी दो अलग स्वादों में बहुत ही tasty लगती है और इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको दोनों में से कौन सी ज़्यादा अच्छी लगी। तो अगली बार एक और नई रेसिपी के साथ आपसे फिर से मुलाकात करूंगी। तब तक के लिए good bye and take care.